Hello doston, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल Motors Guru में। आज मैं आपको Fortuner के Music System के बारे में थोड़ा सा ब्रीफ करूंगा, डिटेल्स वाइज आपको बताऊंगा सारा कुछ। साथ में हमारी इस, इस वीडियो में मदद करेंगे हमारे भाई सुरेंद्र। हाय करो भाई।
हाय।
ठीक है, तो ये भाई हमारे साथ में इसमें थोड़ा सा हेल्प करेंगे, जो भी चीज़ें अगर कुछ मेरे से मिस हो जाती हैं तो भाई इसमें हेल्प करेंगे। So let's start the video. तो स्टार्ट करते हैं इसके पूरा डेमोन्स्ट्रेशन की हम इसमें कैसे कौन कौन से फीचर इसमें आते हैं, क्या क्या चीज़ें हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। So let's start the video.
So दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसका डेमोन्स्ट्रेशन। इसमें क्या क्या अपडेट्स आए मैं वो बताता हूँ। सबसे पहले तो इसकी स्क्रीन जो है पहले से थोड़ी सी बड़ी है, आप देख सकते हैं। पहले जो नोब्स थे इसके सारे के सारे ये डिजिटल नोब आते थे, इसमें इनबिल्ट आते थे। अभी थोड़ा सा लुक इनहेंस करने के लिए उन्होंने एक आउटर थोड़े से बड़े कर दिए इनमें, एक तो बाहर निकाल दिए। पहले क्या था, पूरी की स्क्रीन जो थी इसमें इनबिल्ट था, टच था पूरा। तो अब थोड़े से इसमें लुक को इनहेंस करने के लिए इन्होंने ऑप्शन दे दिए यहाँ पे। प्लस स्टार्ट करते हैं फर्स्ट से। यहाँ पे होम के बटन पे जाते हैं तो होम के बटन पे आप देख सकते हैं कि ब्लूटूथ का ऑप्शन आता है। यहाँ पे आप चार कॉन्टैक्ट अपने अकॉर्डिंग फेवरेट कॉन्टैक्ट्स आप ऐड कर सकते हैं, अगर आपका ब्लूटूथ सेट है उस पर अलाउ कर रखा है आपने कॉन्टैक्ट्स को, ठीक है। प्लस इसमें लेटेस्ट पर किलोमीटर की एवरेज आती, पर लीटर की एवरेज आती है, ठीक है, क्रूजिंग रेंज आती है। तो ये सारे फीचर आपके स्टार्टिंग के होम मेन्यू पे आ जाते हैं। तो काफ़ी सिंपल एंड सोबर इसका Music System दिया हुआ है, जिसमें आपको यूज़ करने में कहीं भी प्रॉब्लम नहीं आएगी एंड लुक को काफ़ी इनहेंस किया है पहले से। सेकंड स्विच पे जाते हैं इसका मेन्यू का। तो मेन्यू के स्विच पे जब आप जाते हैं इसमें आपको ऑप्शन मिलता है audio, phone, apps, info and setup. So सबसे पहले हम ऑडियो पे जाते हैं। ऑडियो पे अगर आपने अपना ब्लूटूथ सेट कर रखा है, ऐड कर रखा है, तो यहाँ पे आपका जो प्ले हो रहा होगा, जो भी साउंड प्ले हो रहा होगा, जो भी म्यूजिक प्ले हो रहा होगा, वो चल जाएगा, वो दिखेगा आपको यहाँ पे। सोर्स पे जाते हैं तो सोर्स में आप, आपको ऑप्शन मिल जाता है A M, F M, U S B. अगर आपने लगा लगाना चाहते हैं तो यू एस बी लगा सकते हैं, ब्लूटूथ लगाना चाहते हैं तो ब्लूटूथ। मीराकास्ट का भी इसमें ऑप्शन दिया है। आपकी पूरी फ़ोन की जो स्क्रीन है वो आपको आपके इसमें Music System में दिखेगा। देन नाउ प्लेइंग मैंने आपको बता दिया। कनेक्ट का ऑप्शन इसमें दिया हुआ है, जो भी कनेक्ट करना चाहें आप, जो भी ऑप्शन आपके पास मिल जाएंगे यहाँ पे। अगर इनमें नहीं है तो दूसरा ऑप्शन मैं बताऊंगा कैसे इसको कनेक्ट करते हैं ब्लूटूथ से। देन उसके बाद साउंड का, तो साउंड में आपके पास ऑप्शन आता है मिड बार, ये ट्रेबल कैसे करते हैं, सेट करते हैं, मिड बेस, ये सारी चीज़ें सेट करने के लिए ऑप्शन दिया हुआ है। देन आप इसको सेट भी कर सकते हैं कि साउंड आपका आगे पीछे साइड में राइट लेफ्ट कहाँ पे आपको साउंड चाहिए, फ्रंट में पीछे रियर में, तो ये सब कुछ आप सेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग।
बैक करते हैं इसको। अब इसके बाद जाते हैं ऑटोमेटिक साउंड का जो लेवलाइजर है वो आप कैसे करना चाहते हैं उसको, mid, high, low, off, so level कर लेता है ऑटोमेटिकली वो। देन थर्ड पे जाते हैं ऑडियो पे। सो वही ऑप्शन जो मैंने आपको टच स्क्रीन मेन्यू पे जाने के बाद आपको बताया, सेम यहाँ पे ऑप्शन आ गया ऑडियो का, तो वही फीचर्स दोबारा इसमें दिखाए हुए। देन जाते हैं इन्फो, इन्फो पे। तो इन्फो में आपको average speed after start, elapsed time after start, cruising range जो अभी आपको दिखाया, ठीक है, हिस्ट्री में आपको सब कुछ दिखा देगा, प्रीवियस best, लेटेस्ट जो एवरेज आई है, ट्रिप इन्फॉर्मेशन अगर आपको कुछ चाहिए तो वो है ही, अपडेट अगर आप करेंगे तो न्यू अपडेटेड चीज़ें भी आ जाएंगी। ये सब कुछ हटाना चाहें तो इसको हटा सकते हैं। तो ये नॉर्मल चीज़ें हैं जो आपको मिल जाती हैं इस Music System में। इन्फो के बाद नीचे इसमें एक देखिए लीवर दिया हुआ है, काफ़ी स्लीक एंड क्रोम का फिनिश इसमें दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो लुक को काफ़ी इनहेंस कर रहा है, लुक को इनहेंस करता है एंड इससे आपका साउंड कम ज़्यादा वॉल्यूम का दिया हुआ है, पावर वॉल्यूम दिया हुआ है, तो साउंड कम ज़्यादा कर सकते हैं। देन जाते हैं हम लेफ्ट में, यहाँ पे चैल-, चैनल चेंज करने के लिए अगर आप करना चाहें तो यहाँ से ऑप्शन आएगा। ट्रैक चेंज करने के लिए इसके नीचे दिया हुआ है। फ़ोन का ऑप्शन आपका आता है, अगर आपने कनेक्ट कर रखा है तो उसके बाद फ़ोन हिस्ट्री पूरी आती है, इसमें जितने भी नंबर हैं वो जितने भी सेट हुए हैं वो सारे के सारे इसमें आपको मिल जाएंगे। ऐप्स पे जाते हैं तो इसमें एक ऑप्शन आता है स्मार्ट डिवाइस लिंक ऐप्स। ये टोयोटा का कनेक्ट एक एप्लीकेशन है जिसमें आप अपने एप्लीकेशंस को सेट कर सकते हैं। अपने फ़ोन में जो भी एप्लीकेशन आप चाहें, फेवरेट एप्लीकेशन आप अपने फ़ोन में सेट करिए एंड काफ़ी सारे और भी फीचर उसमें आपको मिलेंगे। तो डिटेल वाइज उसकी वीडियो मैं अलग से बना दूंगा, अगर आपको चाहिए तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। सेम ये आपका टून चेंज करने, ट्रोल, स्क्रॉल करने के लिए टून को सेम क्वालिटी बहुत बढ़िया दी हुई है। इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा इस Music System में जो पहले से अपडेट किया हुआ है, पहले इस Music System में आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले नहीं मिलता था, अब वो फीचर्स भी आपको इस मॉडल में मिल जाते हैं। सो, इसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो कैसे कनेक्ट होता है अगर वो जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं उसकी भी वीडियो आपको दूंगा। एंड बेसिकली फीचर्स मैंने आपको इसमें सारे बता दिए हैं। साउंड पहले से बहुत बढ़िया इसमें कर दिया है। ये जो Music System है ये अभी फोर बाई टू ट्रांसमिशन का है, फोर बाई फोर में जे बी एल का Music System दिया हुआ है, तो उसका साउंड और बेटर आपको मिलेगा जे बी एल का। तो, अ, बेसिकली इसमें, अ, स्पीकर्स की बात की जाए तो चार स्पीकर, दो ट्विटर्स इसमें भी दिए हुए हैं, जो कि बहुत ही इनफ है इस गाड़ी के लिए। पहले से मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि पहले वाला जो Fortuner था उससे काफ़ी अच्छा साउंड क्वालिटी अब मिल रहा है आपको टोयोटा की तरफ से।
तो दोस्तों ये था हमारा डेमो एक Music System का कि क्या फीचर्स इसमें आते हैं एंड क्या इन्होंने चेंजेस किए हैं पहले से। ब्राइटनेस भी आप देखिए काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस है, अगर आप धूप में भी गाड़ी चला रहे हैं तो भी ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी आएगी। आप बाहर देख सकते हैं अभी उजाला ही है, दिन का टाइम है, तो इसमें आपको अभी भी लाइट काफ़ी अच्छी है, ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी है गाड़ी के अंदर। एंड Music System काफ़ी अच्छा लुक इनहेंस करता है। आप दोबारा दूर से दिखाता हूँ, काफ़ी अच्छी इसमें इंफॉर्मेशन आप क्लियर देख सकते हैं। So thank you so much guys, आपने इस वीडियो को यहाँ तक पूरा देखा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Motors Guru आपका धन्यवाद करता है, आपने यहाँ तक वीडियो देखी। Thank you so much, have a nice day, stay safe, stay at home. Thank you so much.